अब गाडियों में अगर आप पिछली सीट पर बैठे हैं तो आपको सीट बेल्ट पहनना आनिवारी होगा पुलीस जो है वो इनक्शन में है और यहां देखिए ट्राफिक पुलीस जो है वो यहां पर अवेर करती हुई कि अपनी सीट बेल्ट पहनी और जो लोग पीछे हैं उन्हें भी जो है वो अब सीट बेल्ट पहनना आनिवारी है ट्राफिक पुलीस अपना काम जो है वो जम्म वो पीछे जो लोग आपके बैक सीट पर होंगे उनको भी आप सीट बेल्ट पहनाए क्योंकि ये अब रूल बन चुका है और ये रूल हलाकि पहले का है लेकिन आप इसकी इंप्लिमेंटेशन जो है वो आपको देखने को मिल सकती है और इसलिए जो है अब अगर आप बैक सी फिलाल अवेर किया जाए और अवेरनेस ड्राइव पूरी होने के बाद जो है वो फाइनल जो चलानिंग है वो भी की जाएगी अभी फिलाल जो विजिबल ओफेंसिस हैं उन पर यहां चलानिंग होती हुई लेकिन आवेरनेस जो है बैक सीटर्स के लिए कि वो अपनी सीट बेल्ट लगाएं वो आज से शुरू कर दी गई है और विशेश देखिए यहां पर ट्रैफिक के जो नाका है वो इसलिए यहां पर आज लगाया गया है ताकि इस बैक सीट वाले के जो सीट बेल्ट पहननी है उसको लेकर लोगों को बताया दाए ताकि उन्हें यह ना को आज बताया जा रहा है कि वो अगर अपनी गाड़ी में है तो सीट बेल्ट जो है वो उनके लिए निवारिया है और ट्रैफिक कर्मी जो है वो विशेश कर लोगों के पास जाकर उनकी गाड़ी को चेक करके जो है वो यहां पर जो आवेरनेस है वो दे रहे हैं और प्रत आवेरनेस कंपेन को यहां पर चलाएंगे और उसके बाद जो चलानेंगे है वो की जाएगी मैं आपको बता दूँ कि अगर आप आपका जो बैक सीट पे शक्क्स बैठा हुआ अगर उसने सीट बेल्ट नहीं पहनी है तो आपको हजार उपे का जो चलान है वो हो सकता है ज जो परिशानी है वो और बढ़ सकती है जाहिड सी बात है अगर आप रेपिटिड वॉयलेटर है तो आपका जो वाहन है उसे भी जो है वो सीज किया जा सकता है आज ट्रैफिक पुलीस जो है वो इस पटिकुलर बैक सीट बेल्ट को लेकर जो है वो आज अवेरनेस केंपेन यहां पर चला रही है ताकि लोग जो है वो अवेर हो जाएं और सीट बेल्ट का उपियोग जो है वो लोग यहां पर करना शुरू हो जाए यहां देखी एक और गाड़ी को फिलहाल यहां पर रोका गया है और विजिबल ओफेंसिस में तो ट्रैफिक पुलीस जो है वो प्रशानी है उन पर वो स्ट्रिक्ट एक्षिन हो रहा है लेकिन विजिबल ओफेंसिस की बात करें उसमें भी जो है वो आप ट्राफिक पुलिस काफी जादा स्ट्रिक्ट है तो अगर आप भी अपने घर से बाहर आ रहे हैं अपनी गाड़ी को लेकर और आप ने जो है वो ग यहां पर सीट बेल्ट जो है वो कैसे अपने लगानी है और सबी को जो है वो सीट बेल्ट अनिवारी है यानि कि अगर गाड़ी में पांच लोग बैठे हैं तो पांचों के लिए जो है वो अब सीट बेल्ट अनिवारी है रहेगी और अगर सीट बेल्ट नहीं होगी तो च समय करती हुई कि दस या पंदरा दिनों के बाद अगर आप सीट बेल्ट नहीं पहनते हैं तो आपको जो है वो बारी बरकम जुर्माना किया जाएगा जो कि इनिशली हजार उपे उसका कॉस्ट है लेकिन आगे भी जो है अगर आप रिपीटिड वाइलेटर काउट होते हैं तो आपकी जो गाड़ी है वो सीज हो सकती है और उसके बाद आप पर जो है वो और भी जो है वो एक्शन जो हो सकता है हमासा यहां पर एसमी सारब कुछ मुझोद है सर आज जो सीट बेल्ट को लेकर अवेरनेस आप चला रहे हैं कैसा रिस्पॉंस लोग देखे पहले भी सिटी जम्मू की तरफ से जो भी वाइलेशन्स थी ट्रैफिक की उसके लिए हमने लोगों को अवेर किया था जैसे आपका हलमिट का था सीट बेल्ट का था उसके लिए लोगों को अवेर किया था तो जब अवेरनेस के बार लोग चीज़ों को नहीं मानते हमने उस पर चलानी इवन लॉव में ये भी लिखा गया है कि आप गाड़ी में 14 साल से कम आयू के बच्चे को फ्रेंट सीट में बढ़ाएंगे अगर बढ़ाएंगे भी तो उसको रियर सीट में हारनेस के साथ बढ़ाएंगे और बच्चा 14 साल से उपर है तो उसको कंपलसरिटी सीट बैल्ट लोग इस चीज़ को नहीं मानते हैं तो जो नहीं मानते हैं हम चलान करते हैं अभी फिलाल जो कहा गया कि जो बैक सीट पर बैठे होंगे उनको भी सीट बैल्ट पहनने के लिए लगाई है तो मेरा लोगों से अंदरोध है आपके चैनल के माधियम से अंदरोध है कि उसके दराइभर है किस पर किस परकाद आगारे चबे जारत आते हैं उसके Country होती है उसके बाद फोर्ट वक्त वक्त डाइम पे हम special drive विचलाते हैं आज भी special drive है against आपका seatbelt है H.S.R.P. है और आज हम चलानी के साथ साथ लोगों को aware भी कर रहे हैं जो rare seatbelt हैं कि please आप भी seatbelt पहनिए असर इसके लवाब mini buses को लेकर लोगों की बहुत से शिकायत रहते हैं कि वो से पता लगा हमें या हम खुझ भी देखते हैं कि जहां-जहां पे उनने अवर रोडिंग किये कि उनके चलान हुए हैं ऐसा नहीं चलान नहीं हुए चलान हो रहे उनके हलाब भी हो रहे सर जो बसी सो मेनी मसिस के ट्राइवर है कि उनके लिए बिल्कुल जो आपके कमर्शल विकल्स में भी जो हैं उनके लिए भी अनवारी है मैं यह मान कर चुलूं कि अगले दस या पंदरा दिनों के बाद सीट बेल्ट के लिए भी चलानिंग बिल्कुल बिल्कुल यहां पर देखिए कि फिलाल अवेरनेस कमपेन है लेकिन अगले दस पंदरा दिनों के बाद जो है चलानिंग जो है वो एक आएक का जो है वो सीट बेल्ट के लिए भी यहां पर शुरू हो जाएगी तो आप लोगों के लिए यह बहुत इंपोर्टेंट मैसेज है कि अगर आप अपनी गाड़ी चलाते हैं तो यानि कि हाई स्कूर्टी नंबर प्लेट नहीं है यानि कि विजिबल ओफैंसिस के लिए ट्राफिक पूलिस पूरी तरा से सक्थ है और अब इस विजिबल ओफैंसिस में आपकी जो बैक सीटर की सीट बेल्ट है वो भी आड़ हो जाएगी यानि कि अगले पंदरा दिनों क के बाद आप ये मान कर चली कि अगर आप गाड़ी में चार या पांच लोग हैं और पीछे बैठे हुए लोगों ने सीट बेल्ट नहीं पहनी है तो आप एक्स्क्यूज नहीं दे पाएंगे आप पर भी जो हजार पे का जुर्माना हो सकता है और रपीटिड जुर्माना ह होने पर आपकी गाड़ी भी सीजो सकती है तो ये का आपके लिए बहुत जरूरी आवेरनेस है कि जब भी गाड़ी लेकर निकलें विजिबल ओफेंसिस से बचें और दूसरा सीट बेल्ट जो है वो गाड़ी में बैठे सबी लोगों के लिए अब से अनिवारिया होगी आ आप देखते हैं जमू लिंक्स निउस नमस्कार